नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपने इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं कि राजनीति में यानी पॉलिटिक्स में अपराधियों की जो संख्या बढ़ रही है उसको लेकर supreme court ने क्या बात बोली है और कितने केस जो हैं वो पेंडिंग है, आपराधिक मामलों के जो केस जो है वो पेंडिंग है विभिन्न कोर्ट्स के अंदर पूरे भारत में एमएलए के खिलाफ, इन सब चीजों को हम देखेंगे। साथ ही साथ criminalisation of politics क्या होती है इस चीज को भी हम डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप लोगों को प्रोवाइड करवा दी जाएगी। टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए अभी क्या हुआ है कि न्याय मित्र यानी Amicus Curiae, Amicus Curiae क्या होता है इस चीज को भी मैं आप लोगों को बता दूंगा, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल हम अपनी हेडलाइन को कवर कर लेते हैं कि क्या बोला गया है कि Amicus Curiae के द्वारा कुछ आंकड़े जो हैं वो इकट्ठे किए गए हैं। अब ये आंकड़े कब तक के थे? ये आंकड़े थे 1 दिसंबर 2021 तक के ये आंकड़े थे। और इनमें क्या था, इनमें यह बताया गया था कि पूरी देश के अंदर जो कोर्ट्स हैं, जो विभिन्न विभिन्न कोर्ट्स हैं, वहां पर एमएलए के खिलाफ एमएलए हैं, देखिए डिफरेंट डिफरेंट कोर्ट्स हैं तो अलग अलग राज्यों अलग अलग जिलों के अंदर है, वहां पर अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, तो वहां पर एमएलए के खिलाफ जो है आपराधिक मामले पेंडिंग पड़े हैं। कितने? 4984 आपराधिक मामले जो है वो पेंडिंग पड़े हैं पूरे भारत में अलग अलग कोर्ट्स में, लगभग लगभग 5000। तो इसके चलते supreme court ने कुछ बातें कही हैं कि भाई कैसे इसको कम किया जाए, क्यों करने की जरूरत है और लोगों को भी क्या-क्या चीजों का ध्यान रखना चाहिए। अब फर्स्ट ऑफ ऑल तो Amicus Curiae के बारे में हम जान लेते हैं। देखिए Amicus Curiae को जो supreme court होती है, supreme court ने संसद यानी जो एमपी हैं और एमएलए हैं उनके खिलाफ जो है जल्दी से जल्दी सुनवाई के लिए आ, मतलब फास्ट ट्रैक कोर्ट की स्थापना करने के लिए इनको नियुक्त किया गया था। अब Amicus Curiae का मतलब होता है कि अदालत का एक मित्र होता है, कोर्ट का मित्र होता है। ये एक तरीके से वकील होते हैं जिनको बहुत ज्यादा अच्छी समझ होती है और जिनके पास बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन होती है, बहुत ज्यादा नॉलेज होती है, जो क्या करता है, हेल्प करता है कोर्ट की भाई कोई भी मामला है उसको समझाने, उसको निपटाने के लिए एक तरीके से। और ये किसी भी के किसी के भी पक्षकार नहीं होते हैं। जिन मामलों पे बहुत ज्यादा इनकी नॉलेज की या फिर इंफॉर्मेशन की जरूरत होती है तो Amicus Curiae को बुलाया जाता है। ये एक तरीके का एक पद दिया हुआ होता है कि भाई जो बहुत ज्यादा नॉलेजेबल वकील होता है तो supreme court के, हाई कोर्ट के जो जज हैं वो इनको नियुक्त कर देते हैं कि कुछ कुछ विशेष चीजों के अंदर कि आप जाइए चेक करिए कि यहाँ पर कितना क्रिमिनलिज्म, मतलब कि जैसे आपके सामने जो डेटा निकाल के ये Amicus Curiae ही तो लेकर आए हैं, तो ये सब चीजें जो है वो सर्वोच्च न्यायालय और हाई कोर्ट के द्वारा ही वकील जो है वो नियुक्त किए जाते हैं और इन्हीं को Amicus Curiae कहा जाता है। उम्मीद है कि आप लोगों को Amicus Curiae का मतलब समझ में आ गया होगा। अब आगे चलते हैं कि राजनीति का अपराधीकरण यानी what is criminalisation of politics, इसका क्या मतलब है। देखिए इसका मतलब है कि पॉलिटिक्स के अंदर अपराधियों की बढ़ती भागीदारी से, जिसमें क्या होता है कि जो एक अपराधी यानी जिसके जिसने बहुत ज्यादा क्रिमिनल एक्टिविटीज कर रखी हैं, जिसने बहुत गलत गलत काम कर रखे हैं, अब वो चुनाव लड़ रहा है और चुनाव लड़के वो संसद या राज्य में, मतलब एक तरीके से संसद या एमपी या एमएलए बनकर वहां पर आ, विधायिका में जाकर सदस्य के रूप में वहां पर काम करने लग जाते हैं। अब एक बात सोचिए आप, जिस इंसान ने कानून तोड़ा, अब वो इंसान कानून बना, बनाने लग जाएगा तो ऑब्वियसली भारत की डेमोक्रेसी को तो खतरा आने ही वाला है। और ये जो चीजें हैं, कोई ऐसा नहीं है कि खड़ा हुआ और इसने जो क्रिमिनल एक्टिविटी में लिप्त था वो खड़ा हुआ और उसने मतलब कि चुनाव लड़ लिया और जीत गया। भाई साहब वो ऑलरेडी राजनेताओं के साथ संपर्क में होते हैं और ये जो जो बड़े-बड़े राजनेता होते हैं, ये जो बहुत बड़े-बड़े गुंडों के साथ इनकी साठ-गांठ होती है, तो ये इस कारण होता है। अब यहाँ पर supreme court ने ऑलरेडी कुछ चीजें बोली हुई हैं, जैसे 2002 में supreme court ने कहा था कि देखिए जितने भी कैंडिडेट हैं जो इलेक्शन में खड़े होने वाले हैं उनको एक affidavit जमा करवाना होगा। उस affidavit में वो अपनी क्रिमिनल एक्टिविटीज को बताएंगे, अगर है तो ठीक है, नहीं है तो वो बताएंगे कि कोई है या नहीं है उनके खिलाफ। साथ ही साथ वो अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी देंगे कि भाई क्या क्या रखा है उन्होंने। साथ ही साथ वो ये बताएंगे कि उनकी संपत्ति कितनी है। ये सारी बातें जो है वो 2002 में supreme court ने बात बोली थी। अब यहाँ पर इससे क्या होता है कि देखिए आपके सामने एक पूरा का पूरा आपके जो क्षेत्र से कोई उम्मीदवार है तो उसकी सारी डिटेल आपके सामने कि भाई हाँ इसके कोई खिलाफ कोई केस नहीं चल रहा है या चल रहा है, इनके पास कितनी संपत्ति, तो सारी चीजें आपको डिस्कस अब मतलब आपके सामने होंगी, जिससे क्या होगा कि आप सोच समझकर वोट दे पाएंगे कि हाँ यार इस इंसान को वोट दिया तो ये अगर ये गलत है तो इस इंसान को वोट दिया तो कल को चल के तो और ज्यादा गलत काम करेगा। तो ये सब चीजें जो है वो 2002 में supreme court ने बात बोल दी थी। जुलाई 2013 में क्या हुआ, supreme court ने एक प्रोविजन था रिप्रेजेंटेशन ऑफ People's Act के अंदर, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1950 के अंदर, 51 के अंदर एक प्रोविजन हुआ करता था। उस प्रोविजन में यह कहा गया था कि भाई साहब अगर कोई एम अरे कोई एमपी या एमएलए जिसके खिलाफ भाई साहब वो जीत के आ गया है, जीत के आगे उसके खिलाफ कोई आ, केस पड़ा था, अब उस केस में उसको मतलब ये दोषी पाया गया कि हाँ भाई इस इंसान ने वो काम किया है, और उस एमएलए को या उस एमपी को दो साल दो साल से अधिक की सजा सुना दी जाती है कोर्ट के द्वारा। अब क्या होता था कि भाई ये दो साल से ज्यादा की सजा सुना दी गई थी तो ये एमपी एमएलए अपने पद से इस्तीफा नहीं देते थे या फिर इनको हटाया नहीं जा सकता था, ये पहले हुआ करता था। 2013 में supreme court ने क्या कहा कि भाई ये क्या चल रहा है, अब अगर आपको मतलब कि दोष सिद्धि मतलब दोष सिद्ध कर दिया गया है, भाई कोर्ट ने आपका फैसला दे दिया कि आप उस क्रिमिनल एक्टिविटी में लिप्त थे तो आपको हटाया जाएगा अगर वो सजा दो साल से ऊपर की हुई तो। तो ये चीज ध्यान रखने वाली है। अरे इसको क्या हो रहा है, इसको दौरे क्यों पड़ रहे हैं, एक मिनट, ये साल लिखा ही नहीं जा रहा। हाँ चलो, ये बात बोली गई supreme court के द्वारा कि अगर दो साल से ऊपर का अगर आपके मतलब सजा का दिया गया है कोर्ट के द्वारा तो भाई कि कोई भी एमपी है कोई भी एमएलए है तो उसको तुरंत हटा दिया जाएगा, डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो ये 2013 जुलाई में बात बोल दी गई। फिर सितंबर आता है, सितंबर में supreme court सितंबर 2013 में supreme court इलेक्शन कमीशन को कहता है कि आप ना एक नन ऑफ द अबोव, एक यहाँ पर एक जो होता है ना कि सिलेक्शन का भी करिए, जिसमें होता है आप वोट देने जाते हैं तो अगर आपने BJP को देना है तो आप कमल पे प्रेस करते हैं, अगर आपको Congress को देना है तो आप हाथ के ऊपर प्रेस करते हैं। तो वैसे ही नन ऑफ द अबोव करके एक आपको वहां पर बटन लगाना होगा, जिससे क्या होता है कि कोई उसके ऊपर प्रेस करे तो वो ये बताए कि भाई जितने भी कैंडिडेट हैं मेरी नज़र में वो कहीं से भी सही नहीं है, तो ये ऐड करना होगा। ये कब बहुत बोली गई supreme court के द्वारा? 2013, सितंबर 2013 में बोली गई। फिर मार्च 2014 में क्या हुआ, supreme court ने बात कहा कि जो कोर्ट्स हैं उनको कहा कि आप ना डे टू डे ट्रायल करिए क्रिमिनल केसेस के खिलाफ, जो क्रिमिनल केसेस हैं पेंडिंग पड़े हैं एमपी या एमएलए के खिलाफ, उनको जल्दी जल्दी निपटाइए कि अगर किसी एमएलए या किसी एमपी के खिलाफ कोई केस आया है क्रिमिनल एक्टिविटी से रिलेटेड है, तो भाई वो जो केस है वो एक साल के अंदर अंदर आप उसको खत्म कर दीजिए। ये 2014 में, मार्च 2014 में supreme court ने जो है वो डायरेक्शन या फिर ऑर्डर्स दिए थे कोर्ट्स को, जो जितने भी कोर्ट्स हैं भारत में उन सबको। अच्छा, फिर अगस्त 2014 में क्या होता है, supreme court ने एम जो प्रधानमंत्री हैं और जो मुख्यमंत्री हैं अलग अलग स्टेट के, उनको बात कहा कि देखिए आप अपने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर, देखिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का मतलब होता है कि जो मिनिस्टर बनते हैं, देखिए अगर कोई व्यक्ति चुन के चुन के संसद के अंदर जाता है, एमपी कहलाता है, मेंबर ऑफ parliament कहलाता है, इसको मिनिस्टर नहीं कहते हैं, ये मंत्री नहीं होता है, इस चीज को ध्यान रखना, ये मंत्री नहीं होता। मंत्री तब होता है जब यहां पर इसको कोई कार्यभार संभाला जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मेंबर ऑफ parliament है, इसको शामिल कर लिया गया कि आप डिफेंस का संभालेंगे, तो ये तब वहां पर मिनिस्टर है, मिनिस्टर बन जाएंगे यहाँ पर, वरना ये मेंबर ऑफ parliament ही रहते हैं वहां पर, या ऐसे ही एमएलए यानी मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली होते हैं। मंत्री तब बनते हैं जब इनको काउंसिल के अंदर ऐड किया जाता है। तो यहां पर आ, supreme court ने 2014 में अगस्त में यह बात बोली प्रधानमंत्री और जितने भी मुख्यमंत्री हैं कि आप अपनी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अंदर किसी भी ऐसे व्यक्ति को शामिल मत करिए, किसी भी एमपी या किसी भी एमएलए को शामिल मत करिए जिसके खिलाफ ऑलरेडी कुछ सीरियस ऑफेंस जिसने कर रखा है या फिर उसके खिलाफ कोई केस चल रहा है। तो ये बात 2014 में मार्च अगस्त 2014 में supreme court के द्वारा बोली गई थी। फिर आते हैं मार्च 2016 में supreme court ने पांच जजेस की एक बेंच का संगठन मतलब गठन किया, जो क्या करते थे कि भाई जिनके खिलाफ, जिन भी एमपी या एमएलए के खिलाफ क्या होता था कि कोई बहुत ज़्यादा हीनियस क्राइम के वो लिप्त थे और जिसके अंदर जो सजा का प्रावधान था लगभग वो पाँच साल से ज़्यादा था, उसका तुरंत भैया उसको डिस्क्वालीफाई किया जाए और उसको छः साल तक भाई उसको छः साल तक, आने वाले छः साल तक जो है उसको कोई भी इलेक्शन ना लड़ने दिया जाए। ये 2016 के अंदर, मार्च 2016 के अंदर supreme court ने ऐसे बेंच का भी गठन किया। तो ये जो काम है supreme court ने ऑलरेडी कर भी रखे हैं, मतलब अपराधीकरण, मतलब कि जो हमारी राजनीति के अंदर जो, जो क्रिमिनल हैं वो ना आ पाए, इसको चलते सु-, supreme court है वो बहुत ज़्यादा काम कर भी रही है। अभी हाल फिलहाल में supreme court ने जैसे मुफ्त के उपहार बांटना होता है ना कि जब हम इलेक्शन जीत कराएंगे तो आपको ये दे देंगे, तो इसको चलते भी supreme court ने बोला है कि भाई एक तरीके से तो आप वोट खरीद ही तो रहे हो, तो ये सब चीज़ें मत करिए, ये supreme court ने भी बात बोली है। तो आज की डेट में supreme court बहुत ज़्यादा एक्टिव हो रहा है, तो काफ़ी अच्छी चीज़ भी है। आगे चलते हैं, अब यहाँ पर बात करें कि What are the legal aspects of disqualification of criminal uh, criminal activities? भाई देखिए कि भाई अगर कोई क्रिमिनल एक्टिविटी में लिप्त है तो उसको हटाए जाने की या फिर अयोग्यता के क्या क्या कोई बात बोली गई है क्या संविधान के अंदर? देखिए संविधान के अंदर ऐसी कोई बात नहीं बोली गई है कि जो भी चुनाव लड़ने आया अगर वो आपराधिक प्रवृत्ति का है तो उस व्यक्ति की अयोग्यता के विषय में कोई भी वहां पर बात नहीं बोली गई है, चाहे वो विधानसभा का चुनाव लड़ने आए चाहे वो संसद का चुनाव लड़ने आए, कोई भी संविधान के अंदर ऐसी कोई बात बोली नहीं गई है कि भाई वो नहीं लड़ सकता। साथ ही साथ फिर क्या होता है कि Representation of People Act 1951 में विधायिका का चुनाव लड़ने के लिए किसी व्यक्ति को अयोग्य अयोग्य घोषित करने के मानदंडों का उल्लेख किया गया। इसमें बोला गया, देखिए इसमें सेक्शन 8 है, ऐसे दोषी राजनेताओं को चुनाव लड़ने से नहीं रोका जा सकता। भाई कोई व्यक्ति है वो चुनाव लड़ने आए हैं, उसको इस इस बेस पे नहीं रोक सकते कि भाई उसके खिलाफ तो मुकदमा चल रहा है। भाई वो तब तक लड़ सकता है जब तक उसके खिलाफ वो मुकदमा जो चल रहा है वो तब तक सिद्ध नहीं हो जाता, आप उसे रोक नहीं सकते। अब भले ही वो मुकदमा किसी भी लेवल का हो, भाई उसने किसी का मर्डर भी तक कर रखा हो, वो तब भी नहीं रोक सकते, बोले कितना ही गंभीर ना हो, गंभीर क्यों ना हो। अगर क्या होता है कि अगर वो उसके खिलाफ हत्या, बलात्कार, आतंकवादी गतिविधियों में शामिल होने वाले जैसे अपराधों में लिप्त है और ये सब चीजें प्रूफ हो जाती हैं, तो इसी सेक्शन यानी Representation of People Act 1951 के तहत इसकी धारा यानी सेक्शन 8 का क्लोज 1 और सेक्शन 8 का क्लोज 2 के तहत क्या कहा गया है कि ये प्रावधान है कि भैया ऐसे विधायकों को तुरंत हटा दिया जाएगा और आने वाले 6 सालों तक भी उनको नहीं लड़ने दिया जाएगा, अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। तो ये बात बोली गई है, आपको ध्यान रखना कि इसमें Representation of People Act 1951 के तहत। लेकिन सुप्रीम लेकिन ये जो भारतीय संविधान है इसमें शुरुआत में ऐसी कोई बात बोली ही नहीं गई थी कि भाई जो क्रिमिनल एक्टिविटीज में है तो उसको अयोग्य कैसे घोषित किया जाए, इसके खिलाफ कोई भी बात नहीं बोली गई है अपने भारतीय संविधान में। अब what are the reason of reason for criminalisation of politics, क्यों करने की जरूरत है? रीजन ये है कि देखिए लैक ऑफ इन्फोर्समेंट। देखिए राजनीति में अपराधीकरण को रोकने के लिए जितने भी कानून या फिर जितने भी निर्णय जो supreme court ने दिए हैं वो अभी तक सही ढंग से लागू नहीं हो पाए हैं। और दूसरी बात ये है कि राजनीतिक दलों द्वारा चुने गए जो उम्मीदवार हैं उनका पूरा का पूरा बायोडाटा दे देने के भैया उनके खिलाफ कितने आपराधिक मामले हैं, आपराधिक इतिहास उनका पूरा का पूरा बाहर रखने पर भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, क्योंकि जो लोग हैं, जो मतदाता हैं, वो उनका एक इतना बड़ा हिस्सा क्या करता है कि वो जाति के आधार पर या धर्म के आधार पर इनसे प्रभावित होकर उनको वोट दे देते हैं और वो जीतकर सामने आ जाते हैं। दूसरी जो अपनी थर्ड जो बात है कि जो क्रिमिनल एक्टिविटीज में है वो जो गुंडे हैं एक तरीके से वो बाहुबल, मतलब कि होता है ना बाहुबली, उस टाइप के होते हैं। वो अपनी पावर का यूज करते हैं, लोगों को धमकाने की कोशिश करते हैं, पैसा खिलाने की कोशिश करते हैं, उनके पास पैसा बहुत ज़्यादा होता है तो वो अपने ही दम पर इतना पैसा खर्च कर देते हैं कि उनको राजनीति में प्रवेश करने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं और इवन जीतने की भी संभावनाएं बढ़ जाती हैं। और कभी-कभी ऐसा होता है कि भाई एक व्यक्ति खड़ा हुआ, उसने कुछ ना कुछ क्रिमिनल एक्टिविटीज कर रखी हैं, साथ ही साथ बी व्यक्ति खड़ा हुआ, उसने भी कोई ना कोई क्रिमिनल एक्टिविटीज कर रखी हैं, तो भाई अब जो मतदाता है उनके सामने तो दोनों ही हैं, अब क्या करे भाई, किसी ना किसी को तो चुनना पड़ेगा ना। अब क्या वो क्या चुनेगा, उसी को चुनेगा जिसने कम गलत काम कर रखे होंगे, कर दोनों ही नहीं रखे। अब कम गलत ज्यादा गलत क्या होता है फिलहाल <laughs> ये तो सब चीजें जो है मतदाताओं के ऊपर डिपेंड करती है, उनके पास कोई विकल्प नहीं रह पाता यहाँ पर। तो इसलिए जरूरी हो गया है कि क्रिमिनलाइजेशन करें जो है वो पॉलिटिक्स का। अब क्या प्रभाव पड़ेगा इससे? देखिए प्रभाव ये पड़ेगा, जो अच्छे जो लोग हैं, जो राजनीति में आना चाहते हैं, जो समाज को सुधारना चाहते हैं, उनके लिए एक तरीके से सीमित जगह है, आने नहीं दिया जाता, उनको डरा धमका कर पीछे रख दिया जाता है और एक तरीके से स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव नहीं हो पाता है हमारे भारत में, जहां पर एक डेमोक्रेटिक कंट्री है वहां पर निष्पक्ष चुनाव नहीं हो पाता है। साथ ही साथ आप बात सोच, एक इस बात को सोचने का बहुत ज़्यादा जरूरी है कि एक ऐसा व्यक्ति जो कानून तोड़ने वाला है, अगर वो कानून बनाने वाला बन जाएगा तो भारत के भारत के जो जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है उसको डेफिनेटली वो प्रभावित करेगा, उस पर गलत असर पड़ेगा। और भारतीय लोकतांत्रिक यानी जो इंडियन डेमोक्रेसी जो सिस्टम है वहां पर इस तरीके की चीजें जो शामिल हैं, जहां पर ऐसे ऐसे लोग हैं जो इन्होंने क्रिमिनल एक्टिविटीज में लिप्त थे, ऑब्वियसली पूरी देश के अंदर एक बहुत, पूरी दुनिया के अंदर एक गलत छवि जाएगी कि यहाँ पर जो लोग बैठे हैं, यहाँ पर जो राजनेता हैं, उन्होंने इतने गलत काम कर रखे हैं और वही कानून बना रहे हैं। अब यहाँ पर कोई क्रिमिनल एक्टिविटी में लिप्त कोई एम ए, एमपी या एमएलए बनता है तो ऑब्वियसली वहां पर आ, वो गलत काम करेगा, जिसके चलते भ्रष्टाचार बढ़ेगा। भ्रष्टाचार बढ़ेगा तो जो लोक सेवक हैं, जो पब्लिक सर्वेंट हैं, वो काम नहीं कर पाएंगे सही ढंग से। साथ ही साथ यहाँ पर भाई ये देखेंगे कि यार ऐसा क्रिमिनल एक्टिविटी वाला इंसान जीत के आ रहा है तो बहुत सारे लोगों पर ये गलत प्रभाव डालेगा, फिर वो सोचेंगे यार हम ही क्यों करें भाई, जहां पर ऐसे लोग आगे आ रहे हैं तो वो अच्छे काम क्यों करें, तो एक तरीके से गलत उदाहरण जाएगा समाज को। तो ये सब चीजें इसलिए करनी जरूरी हैं। आई होप सो ये चीजें आपको समझ में आ रही होंगी। अब आगे की राह क्या है, देखिए चुनाव जो सुधार है उस पर विभिन्न विभिन्न समितियां बनी थी, जैसे दिनेश गोस्वामी, इंद्रजीत समिति। इन्होंने कहा था कि जो चुनावी जो खर्च है आप राज्य के द्वारा करवाइए, मतलब राज्य द्वारा चुनावी खर्च को मतलब उठाया जाए। अब राज्य के द्वारा अगर चुनावी खर्च को उठाया जाएगा तो वहां पर सारी ट्रांसपेरेंसी रहेगी कि भैया किस पार्टी के ऊपर कितना लगाया गया, तो सारा जो है वो पैसे के दम पे इलेक्शन हो ही नहीं पाएंगे। अभी हाल फिलहाल में जैसे मैंने कहा ना कि ये राज्य के द्वारा चुनावी खर्च क्यों वहन किया जाए, अभी जितनी पार्टियां पार, पार्टीज हैं वो क्या करती हैं, जाती हैं जो रैली करती हैं तो रैली के अंदर बोलती हैं कि देखिए हम जब अगर जीत के आ जाएंगे तो आपको पानी फ्री कर देंगे, आपको बिजली फ्री कर देंगे, आपका इतना लोन माफ कर देंगे। तो ये बात जरा सोच समझ के आप मतलब आपको सोचना चाहिए कि आप फ्री करने की बात कर रहे हो, क्या वो आप अपनी जेब से पैसा दोगे?
भाई कोई भी यहाँ पर जेब से पैसा नहीं देता है, वो भारत की, भारत का ही पैसा आप लोगों के अंदर फ्री में बांटने की बात बोल रहा है। ये बात बहुत ज़्यादा सोचनी है, गंभीर बात है कि जो आप बोल रहे हो कि भाई मैं आपको इतना फ्री कर दूंगा, ये कर दूंगा, तो ये सब चीज़ें सोचने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि वो फ्री कहाँ से कर देगा, अपने घर से पैसे लगा रहे हैं क्या? नहीं भाई, ये अभी हाल फिलहाल में supreme court ने बात बोली भी है। तो अभी देख रहे हैं कि supreme court बहुत ज़्यादा इस चीज़ों के अंदर इंटरफेयर कर भी रहा है और काफ़ी अच्छी चीज़ है, करनी भी चाहिए। और supreme court ने कहा है कि अगर supreme court ने नहीं कहा कि भाई एक यहाँ पर राय ये दी गई है, सुझाव ये दिया गया है कि इलेक्शन कमीशन को यहाँ पर मजबूत करने की ज़रूरत है ताकि जितनी भी राजनीतिक पार्टी हैं, जितने भी जो हैं राजनीतिक पार्टियों के बीच में जो क्या कहते हैं इसको, जो मामले हैं उनको सही ढंग से वो रेगुलेट कर पाए, भाई यहाँ पर कोई गलत ढंग से काम ना कर रहा हो, उसको सही ढंग से इलेक्शन करवा पाए। तो ये सब चीज़ें जो हैं इनको करने के लिए इलेक्शन कमीशन को मजबूत करना होगा। अब यहाँ पर मतदाताओं को भी चुनाव के दौरान अभी जब आपको धन दिया जाता है या फिर कोई गिफ्ट दिए जाते हैं तो भैया उन प्रलोभन में पड़कर आप एक बार तो भैया खुश हो जाओगे, लेकिन सोच कर देखो आपका, आप सोचो कि मुझे आ, अच्छी सुविधा चाहिए, अच्छे स्कूल चाहिए, अच्छे कॉलेज चाहिए, तो वो तो नहीं मिलेगा ना। वो क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि आपको वो उपहार और धन देने में उस राजनेता ने, उस वहां पर उम्मीदवार ने आपसे वादा कर दिया था और उन वादा को पूरा करने के लिए वो धन यहाँ पर लगा दिया। तो आपको यह सोचना है कि आपको किस तरीके का भारत चाहिए। भाई आप इन जैसे उपहार के अंदर आ गए तो फिर तो वो भारत नहीं बन पाएगा ना, जहां पर आप कहते हैं कि यार मुझे तो स्कूल यहाँ पर अच्छा चाहिए था, सरकारी स्कूल अच्छे क्यों नहीं होते, फिर वो शिकायतें आपकी बार बार आती हैं। देखिए जो मैंने काफ़ी ज़्यादा ये चीज़ें ऑब्जर्व की हैं कि पॉलिटिक्स के ऊपर अगर कोई बात करता है तो कहते हैं नहीं भाई मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है पॉलिटिक्स के अंदर। क्यों नहीं है भाई इंटरेस्ट पॉलिटिक्स के अंदर? देश पॉलिटिक्स से ही चलता है। पॉलिटिक्स का मतलब ये नहीं है कि आप गलत चीज़ें करिए, पॉलिटिक्स सही ढंग से करके देश को ऊपर उठाया जा सकता है। भाई लोगों को आगे आने की ज़रूरत है, जिनके पास ऑलरेडी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है वो लोगों को मतलब आ, क्या कहते हैं उजा उनको समझाए, उनको नई नई चीज़ों से अवगत कराए कि क्यों क्या क्या चीज़ें ज़रूरत है, उनको अवेयर करवाए। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो जाती है कि पॉलिटिक्स के ऊपर बातें हों, चर्चा हो। अब ऐसा नहीं है कि भाई पॉलिटिक्स के ऊपर बातें कर रही हैं, कोई उस पार्टी का समर्थन हो गया, उस पार्टी, भाई वहाँ पर लड़ाइयाँ शुरू हो गई, जैसे मैं देखता भी हूँ काफ़ी बार। भाई लड़ाई नहीं करनी है आपको, एक एक ऐसी डिबेट भी करनी चाहिए जिसे कोई ना कोई सोल्यूशन निकले। तो ये सब चीज़ें करने की बहुत ज़रूरत है। अब भारत के जो राजनीतिक दलों में राजनीतिक अपराधी, देखिए ऑब्वियसली जो भारत के राजनीतिक दल हैं वो कभी भी इसके ऊपर कोई भी काम नहीं करेंगे, डेफिनेटली नहीं करेंगे। तो इससे क्या हो रहा है कि भारत के लोकतंत्र को तो खतरा होना ही होना है। तो इसके लिए न्यायालय ने काफ़ी ज़्यादा गंभीर, मतलब इसके ऊपर बताया है कि गंभीर आपराधिक प्रवृत्ति के मामलों को उम्मीदवारों को चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगाने जैसे फैसलों पर विचार करने चाहिए। भाई ऑब्वियसली अब supreme court या फिर कहीं जो जुडिशरी है उसी के हाथ में अब पावर है कि कोई भी पार्टी तो इसके ऊपर बात नहीं करने वाली है, तो जुडिशरी है उसी को कोई ना कोई सख्त कदम उठाने होंगे। उम्मीद है कि आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा कि criminalisation of politics का क्या मतलब है कि उन लोगों को रोका जाए जिनके खिलाफ ऑलरेडी कोई ना कोई क्रिमिनल मामले हैं, पेंडिंग पड़े हैं, या फिर उनका कोई अभी तक जो लिप्त हैं क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में, तो उनको रोका जाए ताकि वो ऐसे लोग ना आ पाएँ भारतीय पॉलिटिक्स या भारतीय राजनीति के अंदर जो संसद में बैठकर कानून बना रहे हों, जिन्होंने ऑलरेडी कानून तोड़ रखे हैं। तो इन सब चीज़ों के लिए उम्मीद है कि जुडिशरी कोई ना कोई तो सख्त कदम उठाए। तो उम्मीद करता हूँ कि ये सब चीज़ें आपको पसंद आई होंगी, समझ में आई होंगी। तो समझ में आई होगी तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और साथ ही साथ इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का चैनल दिया मिल जाएगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.